प्राणधार सुंदर साथ जी एवं धर्म प्रेमी सज्जन वृंद, आज मैं आपके सामने आत्मनिरीक्षण के विषय में बताने जा रहा हूँ कि आत्मनिरीक्षण क्या है और आत्मनिरीक्षण करने से क्या लाभ होता है। ये बहुत गहनतम विषय है। प्राय मनुष्य अपने जीवन में कभी यह विचार ही नहीं करता कि हमें आत्मनिरीक्षण भी करना चाहिए। सर्वप्रथम हम समझेंगे कि आत्मा का अर्थ क्या होता है। आत्मा का अर्थ होता है स्वयं अपने आप का, अपने मन का, अपनी बुद्धि का, अपने मन आदि इंद्रियों का, हमारा, हमारे अंदर उठने वाले विचारों का, और हम जो शरीर के अंगों से जो चेष्टा करते हैं उन चेष्टाओं का, और व्यवहार में हम जो भी अपने क्रियाकलाप करते हैं उन सब का, और अपने संस्कारों का निरीक्षण करना, अर्थात उसको देखना, इसी का नाम है आत्मनिरीक्षण। मैंने जो बताया इन सभी को नित्य प्रति देखना चाहिए। यदि हमारे पास समय हो तो प्रति घंटे देखना चाहिए। और हम कुछ समझदार है, बुद्धिमत्ता से काम ले रहे हैं, कुछ निर्णय कर रहे हैं, तो इसको हमें प्रति मिनट और हर एक क्षण हमेशा इसकी गंभीरता से विचार करना, देखना और गंभीरता से देखते हुए इस कार्य में निरंतरता पूर्वक प्रवृत्त रहना, इसी का नाम आत्मनिरीक्षण है। हमारे अंदर जो चेतना है, जिसको जीव कह सकते हैं, जीव की प्रेरणा से मनुष्य अपने मन, वाणी और शरीर के द्वारा जो भी प्रयत्न विशेष करता है, उस प्रयत्न विशेष को देखना, उसको जानना, उसको समझना, उसे ही आत्मनिरीक्षण कहते हैं। और जो व्यक्ति अध्यात्म मार्ग की ओर अग्रसर हो चुका है अथवा जो आध्यात्मिक क्षेत्र में बढ़ने के लिए प्रयास कर रहा है, उस साधक के लिए, उस साधिका के लिए और जो योग मार्ग पर आगे बढ़ने के इच्छुक है उनके लिए अति आवश्यक है कि चाहे वे कितने ही पढ़े या जितने ही चर्चाएँ सुन ले या समाज, देश, राष्ट्र, अपने परिवार के जनों के लिए, अपने इष्ट मित्रों के लिए सेवा करें, परोपकार करें या अपने संबंधियों के लिए, अपने साथियों के लिए कितने ही भाग दौड़ कर ले, पूरा जीवन लगा दे, जब तक वह अपने आंतरिक गतिविधियों को, अपने संस्कारों को तथा उनसे उत्पन्न होने वाले स्मृतियों को नहीं देखता है, उसके ऊपर विचार नहीं करता है, तब तक आंतरिक क्षेत्र में अर्थात आध्यात्मिक जगत में विशेष गति नहीं हो सकती है। जब तक मनुष्य स्वयं को नहीं देखता है, स्वयं को पहचानने का प्रयास नहीं करता है। जब मनुष्य अपने आत्मा को, अपने मन, बुद्धि अथवा चित्त को, अपने अंदर उठने वाले विचारों को और अपनी वृत्तियों को, अर्थात वृत्ति का अर्थ होता है विचार, वृत्तियों के जो हालचाल होते हैं, उसके जो प्रभाव होते हैं, उसको एकाग्र होकर के देखने लगता है, तब मनुष्य के जीवन में शीघ्र ही परिवर्तन होने लगता है। वह परिवर्तन उसको स्वयं अनुभव होने लगता है। ये किसी अन्य के द्वारा बताए जाने पर नहीं हो सकता। ये तो स्वयं इसके ऊपर स्वयं विचार करने का विषय है, स्वयं निरीक्षण करने का विषय है, तभी जाकर के हमें इस विषय पर सफलता मिलती है। जब मनुष्य अपने अंदर से विचार करता है और आगे बढ़ने का प्रयास करता है, तब मनुष्य दिन रात मेहनत करने लगता है। जो मेहनत करता है उसको सफलता अवश्य मिलती है। जब मनुष्य के अंदर रजोगुण और तमोगुण की प्रवृत्तियाँ बढ़ने लगती है, जब मनुष्य के अंदर आलस्य प्रमाद बढ़ने लगता है और जब मनुष्य के अंदर अज्ञानता छाई रहती है, उसको सोचने समझने की क्षमता कम हो जाती है और पूर्व जन्म के कुछ संस्कार के कारण और इस जीवन में भी हमने अच्छी संगति नहीं की और हम कुछ संस्कारों में फंस गया। और आंतरिक रूप से उठने वाले जो दुष्वृत्तियाँ होती है उसकी अधिकता के कारण भी जब मनुष्य स्वयं निरीक्षण करके अंदर देखने का प्रयास करता है, तब मनुष्य बहुत दुखित होता है। वो आंतरिक रूप से घबरा जाता है, उसको पता ही नहीं चलता कि मैं क्या करूं, मुझे क्या करने से सफलता मिलेगी। वह स्वयं विचार करने लगता है कि मैं कितना दुराचारी हूँ, कितना पापी हूँ, कितना छली कपटी हूँ।
मैं कितना झूठा व्यक्ति हूँ, मैंने जीवन में कितने अन्याय किया है, मैंने दूसरे के साथ पक्षपात किया है। यह जब शांत चित्त होकर के व्यक्ति देखता है, यह स्वयं देखने के प्रयास करता है, तब जाकर अंदर से हमें स्वयं ज्ञान होता है। ये विषय दूसरे के बताने से हमें मालूम नहीं पड़ता है। ये तो जब व्यक्ति स्वयं शांत होकर के देखता है तब इस विषय पर वह सफलता को प्राप्त कर लेता है। भले दूसरे व्यक्ति कितना भी कहे, टोके, उसको कुछ फर्क नहीं पड़ता है। जब मनुष्य को धक्का लगती है बाहर की ओर से, बाहर की ओर से उसको दुख प्राप्त होते हैं, जब वह परमात्मा के शरण में जाता है, स्वयं आंतरिक रूप से देखने का प्रयास करता है, तब जा कर के यह विषय उसको स्वतः दिखने लगते हैं। यदि जब हम इस विषय से डर चुके हैं, हमें भय उत्पन्न हो रहा है और आंतरिक क्रिया को यदि हमने बंद कर दिया तो क्या होगा? पाप, अधर्म, अनाचार, छल, कपट, सांसारिक ऐषणाएं, सांसारिक वासनाएं और अधिक तीव्र गति से बढ़ते ही जाएंगे और अंत में हमें क्या मिलेगा? सुख शांति की जगह पर दुख, पीड़ा, बंधन हमें भोगने पड़ेंगे। इसके जाल में हम फंस जाएंगे और इसका परिणाम बहुत भयंकर होगा। ऐसे कुसंस्कार का प्रभाव इतना अधिक बढ़ेगा, इतना अधिक बढ़ता जाएगा, अंततोगत्वा वह हमारे ही शत्रु बनकर मनुष्य को भयंकर पशु, पक्षी, कीट पतंग, वृक्ष, वनस्पति आदि के योनियां प्रदान करेगा वह वह संस्कार। इसलिए गीता में भी कहा गया था, काम, क्रोध और लोभ ये नरक के तीन द्वार हैं। जो इसको त्याग देता है वही मनुष्य सफल होता है, वही आध्यात्मिक लक्ष्य को प्राप्त कर सकता है।
आज का मनुष्य केवल दो मिनट के सुख के लिए कितना अत्याचार करता है, कितना छल कपट करता है, कितनों को धोखा देता है, कितनों से रिश्वत लेता है, चोरी करता है। किस लिए? केवल ये एक पेट भरने के लिए। कहीं पर हमें अच्छे भोजन मिल गई, बस हम उसके ऊपर टूट पड़ते हैं। हम ऐसा अनुभव करते हैं कि हमें आगे उसकी प्राप्ति ही नहीं होगी। तब हमारे अंदर से संयम, नियम, जो हमारी जो दिनचर्या होती है, हम सब भूल जाते हैं। अंततोगत्वा उसका परिणाम क्या होता है? शरीर रोग का घर हो जाता है। जब हमें डॉक्टर के पास जाना पड़ता है, हमने मेहनत से कमा हुआ पैसा बस एक जीवा के स्वाद के पीछे पड़ करके हमने उस पैसे को क्या कर दिया, व्यर्थ में गवा दिया और हम बीमार पड़ गए, खाट पर पड़े रहे। जो घर में अन्य सारे काम थे वो अब रुक गए। और जो हम जहाँ काम करते थे, समाज सेवा करते थे, विद्या अध्ययन करते थे, ध्यान करते थे, परोपकार का कार्य करते थे, वो सब रुक गया। किस कारण से? बस एक जिह्वा के वशवत के कारण हमारे ये सारे कार्य रुक जाते हैं। इसलिए मनुष्य को कभी भी इस विषय के ऊपर लोलुपता नहीं होनी चाहिए, लोलुपता का शिकार नहीं बनना चाहिए। यदि हम सूक्ष्मता से देखें तो हमारी इंद्रिय इस विषय को और अधिक भागती है, अधिक लालायित रहती है। विषय शक्ति की भावनाएं बढ़ती है, मुझे ये चाहिए, वो चाहिए। जब हमारा मन विषय शक्ति को और आगे बढ़ता है तो मनुष्य के जीवन में असंयम, उत्पन्न हो जाता है, जो हमारे मन में अनेक कुसंस्कारों को उत्पन्न करता है और वह कुसंस्कार हमें अंत में पतन की ओर ले चलता है। पतन की ओर ही नहीं ले जाता है, पतन की वो गहरी गर्त में ले जा करके धकेल देती है, जहाँ से मनुष्य कभी निकल नहीं सकता है। इसलिए मनुष्य का परम कर्तव्य है कि दृढ़ संकल्प करे और मन आदि इंद्रिय के ऊपर रोक लगाने की क्षमता अपने अंदर उत्पन्न करे। विषय भोग करना और उसके संस्कार बनाना और उससे पुनः स्मृति भरना और उस सुख के लिए लालायित होकर प्रवृत्त होना, यह चक्र तो निरंतर चलता ही रहेगा, ये कभी समाप्त होने वाला नहीं है। इसलिए बुद्धिमान मनुष्य का कर्तव्य है कि आत्मनिरीक्षण के द्वारा अपने स्वयं की गतिविधियों का निरीक्षण, परीक्षण करना प्रारंभ कर दे तो मनुष्य को अवश्य ही सफलता की प्राप्ति होगी। हमारी मन रूपी जो गाड़ी है वह संसार के रास्तों पर बहुत तीव्र गति से चल रही है और विषय की ओर दौड़ रही है। बस इसी को रोकने की ज़रूरत है। हम सर्वप्रथम जो मन रूपी गाड़ी है उसको ठीक प्रकार से परीक्षण कर ले, इसमें हम कितना नियंत्रण कर पा रहे हैं या हम नियंत्रण नहीं कर पा रहे हैं, हम इसको कितना भगा रहे हैं, लिमिट में इसको चला रहे हैं या अनलिमिटेड इसको भगाते जा रहे हैं, ये केवल हमें ही पता चल सकता है, अन्य किसी को नहीं।
इसलिए यदि हमने मंदिर पे गाड़ी को ठीक नियंत्रण में लेकर के चल रहे हैं, तभी हमें पता चलेगा कि ब्रेक कब लगाना है, कब गाड़ी को तेज़ गति से भगानी है, कहाँ पर धीरे गति से चलानी है। ये तो केवल हमें ही पता होगा, अन्य किसी को नहीं हो सकता है। जो ड्राइवर होता है, जो चालक होता है, उसको ही पता होता है कि मैं कितने तीव्र गति से गाड़ी को भगा रहा हूँ। बैठने वाले तो बस आराम से बैठे हुए हैं, उनको कुछ पता नहीं होता है। बस जो मनुष्य संसारिक कार्य को कर रहा है, जो संसार के विषयों पर भाग रहा है, केवल वही जानता है कि मैं कितना भाग रहा हूँ, कितने मेरे अंदर शांति है, ये केवल उसी को ही पता होता है। यदि हमने ऐसा किया और हमने मन रूपी जो गाड़ी है उसको सावधानी से चलाई, तो हमारा मन हमें निश्चय ही गंतव्य की ओर पहुंचाएगा। नहीं तो शास्त्र क्या कहता है, मन एवं मनुष्याणाम कारणम बंध मोक्षयो। मनुष्य जीवन में मन ही ऐसा है जो मनुष्य को जन्म मरण में भी रख सकता है और जन्म मरण के चक्र से छुड़ा करके शाश्वत आनंद को भी प्राप्त करा सकता है। जब हमारी गति सांसारिक चौका चौक से हट जाती है, जब अंदर की ओर बनने लगती है, अंदर की ओर बढ़ने लगती है, तो हमारे अंदर जो छुपी हुई, जो सूक्ष्म रूप में जो विद्यमान जो त्रुटि है, दोष है, जो अपूर्णता है, जो क्षति है, उसकी पहचान होने लगती है। उस कमी को दूर करने का पुरुषार्थ शुरू हो जाता है। अंततोगत्वा मन पर विजय प्राप्त होता है। दुर्गुणों का तिरस्कार और सद्गुणों का सत्कार अपने अंदर उतरने से ही होता है। जो पाप कर्म की जो संस्कार है उसकी निवृत्ति और जो पुण्य कर्म है, जो शुभ कर्म है, जो निष्काम कर्म है, उसकी कमाई केवल आत्मनिरीक्षण करने से ही मिलती है। जो मन की मलिनता है उसका प्रक्षालन, उसको अच्छी प्रकार से धोना, उसको साफ करना आत्मा के अंदर बल, जोश, उत्साह, पराक्रम, ऊर्जा, शाश्वत सत्य की ओर आगे बढ़ने की प्रवृत्ति तभी मालूम होने लगती है जब हमारे मन से मलिनता दूर हो जाए। संसार के अंदर ऐसे हजारों मनुष्य मिल सकते हैं जो परमात्मा की भक्ति नहीं करते हैं, परमात्मा की उपासना नहीं करते हैं। शायद कोई ऐसे व्यक्ति होंगे जो एक प्रतिशत, दो प्रतिशत लोग परमात्मा को याद करते होंगे, परंतु अपने अंदर उठने वाले आंतरिक प्रवृत्तियों को, गलत विचारों को प्रतिदिन केवल कुछ समय निकाल करके पाँच दस मिनट देखने वाला तो हजारों की करोड़ों की संख्या में केवल एक दो ही मिल सकते हैं। अन्यथा कोई भी अपनी कमियों को दूर करना नहीं चाहता है, बस उसको वही पसंद होता है, उसी में लगा रहता है, उससे हटना ही नहीं चाहता। जब हम आंतरिक विचारों को देखना नहीं चाहते हैं, अपने कुसंस्कारों को हटाना नहीं चाहते हैं, तो क्या हम अपने ऊपर न्याय कर रहे हैं या अन्याय कर रहे हैं? इसको हम स्वयं विचार कर सकते हैं। क्या हम इस चीज़ से नहीं हट रहे हैं, इसको हम दूर करने का प्रयास नहीं कर रहे हैं, तो क्या हमारे ऊपर परमात्मा की विशेष कृपा हो सकती है? हमारे अंदर कितना द्वेष भरा पड़ा है, ईर्ष्या है, छल कपट है, झूठ है, नास्तिकता है, ये सब हमारे अंदर ही तो है। हम परमात्मा को भूल जाते हैं। हम जो भी करते हैं हम सोचते हैं कि हमारे द्वारा हो रहा है, हम अपनी सामर्थ्य से कर रहे हैं। जब हमारे अंदर मैंपना आ जाती है, अपने अंदर की सामर्थ्य उभर जाती है, तो हम परमात्मा को भूल जाते हैं। हम ये भी नहीं सोचते हैं कि जो हमारे अंदर जो शक्ति सामर्थ्य है वो परमात्मा ने हमें प्रदान किया है। उस परमात्मा के दिया हुआ संसाधनों से ही हम ये सब कर रहे हैं। हम ये भूल जाते हैं, हम उस समय नास्तिक बन जाते हैं। जिस समय हमें यह संपूर्ण कार्य ऐसा अनुभव होने लगता है, ये सब परमात्मा की कृपा से हो रहा है, परमात्मा के दिया हुआ सामर्थ्य से ये कर रहा हूँ, तो उस समय हमारे अंदर आस्तिकता की भावना उभर जाती है।
क्या हम अपनी वाणी का सदुपयोग कर रहे हैं या दुरुपयोग कर रहे हैं? क्या जीवन में हम जो भी कर्म कर रहे हैं वह सकाम कर रहे हैं या निष्काम कर रहे हैं? इसके ऊपर भी विचार करना पड़ता है। हम लौकिक धन के लिए तो दिन रात ध्यान देते हैं, अपने पद के लिए, प्रतिष्ठा के लिए हम सब कुछ करते हैं, एक परिवार को छोड़ सकते हैं, लेकिन एक प्रियतम परब्रह्म को प्राप्त करने के लिए, जो आत्मा का मालिक है, उसको प्राप्त करने के लिए हम थोड़े समय के लिए, आधा घंटा एक घंटा तक सांसारिक विषयों को हम छोड़ना नहीं चाहते, तो वह परमात्मा हमें कैसे प्राप्त होगा? हम इस नश्वर शरीर को रखने के लिए, इसकी सुरक्षा के लिए मकान बनाते हैं, धंधे व्यापार करते हैं, मंडी लगाते हैं, बड़े-बड़े बिजनेस को हम चलाते हैं और हम देखते हैं कि इसका आउटपुट क्या होगा और हमें कितना रिटर्न मिलेगा और हमें कितना लाभ होगा, कब मिलेगा, कितने समय पर मिलेगा, ये सब हम देखते हैं। परंतु हम अपना यह सुंदर जो शरीर है, इंद्रिया है, मन है, बुद्धि है, इसके विषय पर हम कभी चिंतन नहीं करते हैं। इस विषय पर हम सोचते ही नहीं कि हमें कितना अमूल्य चीज़ मिला हुआ है। जो नश्वर पदार्थ है हम उसको बढ़ाने के लिए तो बहुत मेहनत करते हैं, दिन रात लगाते हैं, लेकिन जो अमूल्य जो शरीर का जो अंग प्रत्यंग है हम उसकी सुरक्षा के लिए ध्यान नहीं देते हैं, लापरवाह करते हैं। ये हमारी मूर्खता है, ये हमारी अज्ञानता है, ये हमारी सबसे बड़ी कमी है। जो ये सारे साधनों से हम प्रतिदिन 18 घंटे मेहनत करते हैं और 18 घंटे में हम आउटपुट कितना ले रहे हैं, इसके ऊपर हमने कभी विचार किया? और हम इसको क्या दे रहे हैं, इसकी हमने कितने सुरक्षा की, इसके ऊपर हम कभी नहीं सोचते हैं, कभी विचार नहीं करते हैं।
क्या हमारे द्वारा आँख, कान आदि जो हमारे साधन है उसका हम ठीक प्रकार से सदुपयोग कर रहे हैं या दुरुपयोग कर रहे हैं? हम इसकी सुरक्षा कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं? कभी हमने इस विषय पर ध्यान दिया, चिंतन किया? क्या हमने कभी इस विषय पर सोची कि इसकी हम जांच पड़ताल करें? क्या इसकी आवश्यक नहीं है? बहुत आवश्यक है, जिसके द्वारा हमारा शरीर चल रहा है। हम जीवित हैं, हम संसारिक ऐश्वर्य को कमा रहे हैं, संसार में हमारी प्रसिद्धि हो रही है। किस कारण से? इस शरीर के कारण, मन इंद्रिय के कारण। जब यही नहीं रहेगा तो संसार में प्रसिद्धि हम कहाँ से प्राप्त करेंगे? हमारा सम्मान कौन करेगा? हमारा इज्जत कौन करेगा? जब तक ये शरीर है तभी तक प्रसिद्धि है। जब शरीर समाप्त हो जाएगा प्रसिद्धि भी समाप्त हो जाएगी, हमारा मान सम्मान सब समाप्त हो जाएगा। इसलिए हमें इस विषय पर भी आत्मनिरीक्षण करना चाहिए। इन सब होने के पश्चात जो आंतरिक उन्नति है, जो अंतिम उन्नति है, वो तो केवल आंतरिक उन्नति ही है। अपने आप को पहचानना, मैं कौन हूँ, कहाँ से आया हूँ, शरीर और संसार को छोड़ने के पश्चात मुझे जाना कहाँ है। संसार में इतने सारे कीड़े मकोड़े हैं, वृक्ष वनस्पतियाँ हैं, हमें इस योनि में हमें जन्म लेना नहीं पड़ा और हमारा जन्म इस मनुष्य योनि में हुई है। तो हमारा कोई पिछले जन्म का उत्तम कर्म होगा जिस कारण से हमें इस मनुष्य योनि की प्राप्ति हुई है। किस लिए हुआ है कि हमें शीघ्र अतिशीघ्र प्रियतम परब्रह्म को प्राप्त करना है, इसलिए हमें इस मनुष्य योनि की प्राप्ति हुई थी। लेकिन हम उसको भूल जाते हैं और संसारिक कार्य में व्यस्त हो जाते हैं। जब हम अंदर से अपने आप को सुधार ले तो सब सुधर जाएगा, किसी अन्य को सुधारने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। हमारे आचरण को देख करके, हमारे व्यवहार को देख करके दूसरे व्यक्ति स्वयं सुधरने लग जाएंगे। हमारी जो आंतरिक जो स्थिति है उसको केवल हम ही जान सकते हैं, अन्य कोई नहीं जान सकता। कि या तो हम जानते हैं या तो प्रियतम परब्रह्म जानता है। हम बाहर से कितने ही अच्छे हो, धार्मिक कार्य को करें, दयालुपन दिखाए, परोपकारी अर्थात परोपकार का कार्य कर करके, पुण्य कार्य करके, समाज सेवा करके सबको दिखाते हैं, लेकिन अंदर से हम क्या होते हैं? बिल्कुल नगण्य होते हैं, खोखले होते हैं। हमारे अंदर कुछ भी नहीं होता है, हम खाली होते हैं। जो हमें प्राप्त करने चाहिए था हम उससे वंचित होते हैं। बाहर से तो हम प्रेम दिखाते हैं, लेकिन अंदर से हम कितने स्वार्थी है, क्रूर है, ये तो केवल हमें ही पता चलता है। मन, वचन और क्रिया में हम कितना भेद कर रहे हैं ये केवल हम जान सकते हैं, अन्य कोई नहीं जान सकता। हमारे मन या हमारी प्रवृत्तियाँ विषयों के प्रति कितने लोलुपता है, कितने लगी हुई है, विषय में हमारे कितने लालसा है, संसारिक विषय में हमारी कितनी कामुकता है, हम कितना उसको प्राप्त करना चाहते हैं। अधिक से अधिक हमारे अंदर कामनाएं भरी पड़ी है, संसारिक प्रसिद्धि की ऐषणा है, हम असंयम जीवन व्यतीत कर रहे हैं, ये तो केवल हम जानते हैं। बाहर से हम कितने ही अच्छे लगे, सुखी लगे, धनी दिखे, ऐश्वर्यवान दिखे, भले दूसरे देखने वाले को हमें ऐसा अनुभूति होने लगे दूसरे को, लेकिन अंदर से दुखी, पीड़ित और हम आध्यात्मिक क्षेत्र में बहुत गरीब है, नगण्य है, हमें कुछ भी प्राप्त नहीं हुआ। बस हमें आत्मनिरीक्षण करके देखना है यथार्थ रूप में हमने इस नश्वर जगत में ये झूठा जीवन को तो बहुत देख लिया, संसार में छल कपट भी बहुत कर लिया, समाज, राष्ट्र और अपने परिवार में अपने परिजनों के साथ हमने बहुत दिखावा कर लिया, हमने अपने शरीर को बहुत सजा लिया, कभी तेल लगाते हैं, कभी इत्र लगाते हैं, कभी कुछ लगाते हैं, अच्छे अच्छे वस्त्रों का हम धारण करते हैं। इस नश्वर शरीर को तो हमने सजा लिया, हमने अपने आप को बहुत धोखा दिया, लेकिन अब हमें बाहर की नज़र हटा करके आंतरिक नज़र से देखना है, बाहर के नेत्रों को बंद करना है और आंतरिक चक्षुओं को खोलना है।
इससे क्या होगा, हमारे अंदर जो स्थित जो दोष है, जो कमियां हैं, जो अधर्म करने का जो मन करता है, अधर्म करने की जो प्रवृत्तियां हैं, जो पाप करने की इच्छा होती है, जो हमारे अंदर वासनाएं जागृत होती है, जब हम उसको पहचान लेते हैं आत्मनिरीक्षण के द्वारा, जब हम उसको शास्त्र के द्वारा प्रमाणित कर लेते हैं और उसको शास्त्रपूर्वक स्वीकार कर लेते हैं, जब हमने स्वीकार कर लिया, उस चीज़ को समझ लिया, तो हमारा जो जीवन है वो पुरुषार्थ के क्षेत्र में आगे बढ़ने लगेगा। जब हम जितना मेहनत करेंगे, जितना पुरुषार्थ करेंगे, तो हमारा जीवन क्या होगा, तीव्र गति से आगे बढ़ेगा। और बीच बीच से हम परमात्मा से सहायता मांगते रहेंगे तो परमात्मा निश्चित रूप से सहायक करेगा, हमारी सहायता करेगा। भले हम संसारिक लोगों से सहायता न मांगे या मांगने पर सांसारिक स्वार्थ लोग सहायता करें या न करें, अपने परिवार के जो सदस्य है वो हमारी सहायता करे या ना करे, लेकिन जब हम आत्मनिरीक्षण के द्वारा पूरी तरह से समर्पित भावना से प्रिय प्रियतम परब्रह्म के चरणों में हम सहायता मांगते हैं तो वह परमात्मा निश्चित रूप से हमारा सहयोग करेगा, हमारी सहायता करेगा। वही परमात्मा है जो सबकी सहायता करने वाला है। संसार में पूरी तरह से सौ प्रतिशत हमारी सहायता कोई नहीं कर सकता है। न हमारे माता पिता कर सकते हैं, न गुरु कर सकते हैं, न आचार्य कर सकते हैं, न विद्वान कर सकते हैं, कोई भी नहीं कर सकता है, राजा भी नहीं कर सकता है। पूरी तरह से हमारी सहायता और हमारी सुरक्षा केवल प्रियतम परब्रह्म ही कर सकता है। इसीलिए हमें मन, वचन और कर्म से कभी गलत कार्य नहीं करना है। यदि होता है तो उसके लिए हम प्रायश्चित करें, आगे से उस कार्य को न करने का संकल्प ले, तभी सफलता मिलेगी और परमात्मा की सहायता भी हमारे ऊपर बने रहेगी, परमात्मा की कृपा बने रहेगी, तभी जाकर के हम सफल हो पाएंगे और सफलता को प्राप्त कर पाएंगे। यही मनुष्य जीवन की सफलता है। Pranam Ji.